लोकसभा चुनाव 2024 से पहले राजनेताओं के दल बदली का सिलसिला रुकने का नाम नहीं ले रहा। अगर बात की जाए अलवर लोकसभा क्षेत्र की तो यहां पर यादव बाहुल्य क्षेत्र है। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी ने कांग्रेस में सेंध लगाकर कांग्रेस के बड़े यादव नेताओं को अपने पाले में करने की भरपूर कोशिश की है। हालांकि कांग्रेस और बीजेपी की ओर से अलवर लोकसभा सीट से प्रत्याशियों को चुनावी मैदान में उतार दिया गया है। कांग्रेस ने ललित यादव को टिकट सौंपा है तो वहीं बीजेपी ने केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव को चुनावी मैदान में उतारा है। दोनों ही पार्टियों ने जातीय समीकरण को साधने के लिए यादव को ही अपना उम्मीदवार बनाया है। वहीं अब कयास लगाए जा रहे हैं कि बीजेपी ने कांग्रेस में घुसपैठ कर बड़ी संख्या में कांग्रेसियों को अपनी पार्टी में मिला लिया है। दरअसल शनिवार को जयपुर स्थित भाजपा मुख्यालय में प्रदेशाध्यक्ष cp joshi ने कांग्रेस के 35 नेताओं को भाजपा में ज्वाइन कराया है, जिनमें कांग्रेस के पूर्व सांसद करण सिंह यादव, पूर्व विधायक param navdeep सिंह, पूर्व निर्दलीय विधायक सुरेश टांक, जिला प्रमुख सुशीला कंवर पलाड़ा, कांग्रेस से चूरू विधानसभा के पूर्व प्रत्याशी प्रताप पूनिया और इनके साथ ही अलवर जिला प्रमुख बलबीर छिल्लर, पूर्व विधायक पुखराज गर्ग, mahendra singh gurjar, रोजगार विभाग के पूर्व निदेशक महेश शर्मा, param navdeep प्रताप पूनिया और इनके साथ ही प्रोफेसर वेद प्रकाश शर्मा समेत 35 नेताओं के नाम शामिल है। हालांकि भाजपा की सदस्यता ग्रहण करते हुए Dr. Karan Singh Yadav ने कांग्रेस नेतृत्व को नशे में चूर बताया। उन्होंने कहा कि सभी लोग लोकसभा चुनाव में लगे हुए हैं और कांग्रेस का नेतृत्व यात्रा करने में मशगूल है। उन्होंने आगे ये भी कहा कि लोग भाजपा का दामन और भगवा दुपट्टा पहनने के लिए लालायित है। इस अवसर पर प्रदेशाध्यक्ष cp joshi ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के 10 साल के कार्यकाल की उपलब्धियां और इसके साथ ही ऐतिहासिक निर्णयों के कारण लोग बीजेपी का दामन थाम रहे हैं। वहीं cp joshi ने आगे कहा कि इस बार भी बीजेपी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में 400 पार करेगी। खैर, ये तो नेताओं के चुनावी दावे हैं। अब देखने वाली बात यह होगी कि अलवर लोकसभा सीट बीजेपी को लोकसभा चुनाव 2024 में जीत दिला पाती है या नहीं। फिलहाल के लिए इतना ही। नमस्कार।